कितना मीठा है माँ तेरा नाम, कितना प्यारा है माँ तेरा नाम, कितना मीठा है माँ तेरा नाम, कितना प्यारा है माँ तेरा नाम। तूने जन्म दिया, दूध अपना दिया, तूने जन्म दिया, दूध अपना दिया, कैसे भूलूं मैं तेरा मुकाम। माँ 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 माँ, कितना मीठा है माँ तेरा नाम, कितना प्यारा है माँ तेरा नाम। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। This is Gloria Sharon and you are watching SharGlo Vlogs. जबकि सुबह Mother's Day है, संडे का दिन है और दुनिया में तमाम जगहों पर Mother's Day सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना आपके साथ जो है वो कुछ बातें शेयर करूं। तो मैं सबसे पहले तो ट्रिब्यूट देना चाहूँगी उन माओं को, आ, उन औरतों को जिन्होंने अपने बच्चों को जो है वो इंतहाई मुश्किल दौर में पाला है और उन्हें इस तरह रेज़ किया कि मिसालें कायम हो गई। और स्पेशली मैं अपनी माँ को ट्रिब्यूट देना चाहती हूँ इस बात के लिए कि उन्होंने हमारी जिस तरीके से आ, हम तीनों बहनों की और भाई की परवरिश की है, it is not easy, क्योंकि उन्होंने हमें ये सिखाया कि सही रास्ते पे किस तरह चलना है, यानी कि खुदा के साथ किस तरह चलना है और कलाम को किस तरीके से फॉलो करना है। ये सिर्फ़ और सिर्फ हमने अपनी माँ से सीखा है। क्योंकि देखें, बाप जो है वो सारा दिन घर से बाहर रहता है, लेकिन माँ जो है हमेशा आपके पास रहती है और साथ रहती है और आपको सिखाती है कि कौन सा काम आपने किस तरीके से करना है। मैंने बहुत सी ऐसी औरतें देखी हैं जो अपने बच्चों पे इस प्यार तो सारी माएँ अपने बच्चों से करती हैं, लेकिन वो इस बात का ध्यान नहीं देती कि मजहबी तौर पर अपने बच्चों को किस तरह से ग्रो अप करना है। तो मेरी माँ ने आ, हम तीनों बहनों को और भाई को जो है किस तरीके से हमारी परवरिश की है, तो इस बात की मैं उन्हें ट्रिब्यूट देना चाहती हूँ। शुक्र है खुदावंद का कि हमें खुदा ने ऐसी माँ दी जिसने हमें खुदावंद यीशु मसीह से मिलवाया।
और ट्रिब्यूट उन माओ को मैं देना चाहती हूँ जो कि सिंगल मदर्स हैं और single mother it's not easy seriously it's not easy मैं समझ सकती हूँ क्योंकि मैं, मेरे साथ तो मेरे हस्बैंड होते हैं और वो मेरे साथ बच्चे को संभालते हैं। लेकिन मैं समझ सकती हूँ कि जो सिंगल माएँ हैं it is not easy for them तो बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट मैं उन माओ को करती हूँ। और मैं आ, उन माओ को जो है जो अपने बच्चों को जो है वो मजहबी लेवल पे सिखाती नहीं है उन्हें इनकरेज करना चाहती हूँ कि प्लीज़ प्लीज़ जब बच्चों की उम्र जो है वो ग्रो अप एज में बच्चे होते हैं तो उन्हें अपने बच्चों को कलाम के बारे में सिखाएँ ताकि आपके बच्चे जो हैं मरते दम तक खुदा के कलाम को याद रखने वाले हो सके और अपनी ज़िंदगी खुदा के साथ गुजारने वाले हो सकें। और एक और बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, माँ क्या होती है वो मैंने अब जाना है जब मैं ख़ुद माँ बन गई हूँ। क्योंकि बहुत दफ़ा बहुत दफ़ा ऐसी सिचुएशंस आती हैं इंसान की लाइफ में जब हम अपनी माँ को कहते हैं कि आपने हमारे लिए क्या किया। माँ ने हमारे लिए, मेरे लिए आ, क्या किया, इस बात के बारे में मैं अब जानी हूँ जब मैं ख़ुद माँ बन गई हूँ। किस तरीके से माँ अपने हर सांस में अपने बच्चे के लिए दुआ करती है और कभी नहीं चाहती कि उसका बच्चा जो है वो डगमगाए और इतनी सी भी चोट उसके बच्चे को लगे। इस बात के बारे में मैं अब जान पाई हूँ। तो मेरी तरफ से तमाम माओ को हैप्पी Mother's Day और आप सब खुश रहें और आबाद रहें और आपका साया जो है अपने बच्चों के सरों पर हमेशा रहने वाला हो। Happy Mother's Day to all mothers all over the world. See you next time.